हम माहा लक्ष में की भगतों तुम्हे कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं धनबैभों जिसके सुनने से घर में आते हैं हम कथा सुनाते हैं हम माहा लक्ष में की भगतों तुम्हे कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं धनबैभों जिसके सुनने से घर में आते हैं हम कथा सुनाते हैं तेरा भक्त करे गुड़ेगार कर सब का ही कल्यार तेरा भक्त करे गुड़ेगार कर सब का ही कल्यार किसी समय एक गाओं में एक ब्राम्हर रहता था पूजा पाथ वो विधी विधान से निस दिन करता था सुबह सवेरे उठ जाता और कर गंगा असना सच्चे मन से करता था वो ज्री हर का ध्यान पूजा के उपरांत वो वीपल को भी जल देता भिक्षा में जो मिलता सब बे उसी में कर लेता एक दिन पीपल को जो ही सीचने ओ आया पीपल के नीचे बैठी एक कन्या को पाया कोन ये कन्या है ब्राम्हर तो समझ न पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं धनवैभों जिसके सुनने से घर में आते हैं हम कथा सुनाते हैं तेरा मक्त करे गुड़गा कर सब का ही कल्या तेरा मक्त करे गुड़गा कर सब का ही कल्या कन्या बोली ब्राम्हर से तुम सुननो मेरी बार बना के पुत्री मुझे पिताती ले चलो अपने साथ लेकिन ब्राम्हर उस कन्या को साथ नहीं लाया सीचिक पीपल घर को वो तो वापिस लोटाया लेकिन पीपल को जल देने रोज वो आता था उस कन्या को पीपल के नीचे ही पाता था लेकिन ब्रामन को कन्या की होने लगी चिन्ता छे कन्या थी पहले ही घर Jordi नहीं सकता इस चिन्ता में वों ब्रामन दुर्बल हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं धन बैभौ जिसके सुनने से घर में आते हैं अमकथा सुनाते हैं तेरा भक्त करे गुड़गार कर सब का एकल्यार ब्रामर की पत्नी बोली है स्वामी बतलाओ क्या है जिन्ता का कारण मुझे को जरा समझाओ ब्रामर ने उस कन्या के बारे में बतलाया बोले मैं पीपल के नीचे उसे छोड़े आया बोली पत्नी कल उसको अपने संग ले आना अपने भाग का साथ में बोले कर आये दाना जैसे छे कन्याओं का हम करते हैं पालन एक बेटी और आजाएगी क्या होंगे निर्धन सभी प्राडी अपने अपने भाग कखाते हैं पावन कथा सुनाते हैं धनवैभों जिसके सुनने से घर में आते हैं हम कथा सुनाते हैं तेरा भक्ते करें गुड़गार कर सब का ही कल्यां तेरा भक्ते करें गुड़गार कर सब का ही कल्यां अगले दिन जब ब्रामभण पीपल को जल देने आया उस कन्या को पीपल के नीचे ही बैठा पाया कहने लगा के भूले है बेटी करना मेरी मां ले आया ब्रामभण कन्या को फिर तो अपने साथ थी साक्षात लक्षमी वो तो ऐसा हुआ चमत का निर्धन ब्रामभण के घर आ गई खुसियों की बोच्छा भिक्षा में खूब अनाज था लगा उस मिलने खुस हाली आने लग घर में लगा चमन सा दिलने हसी खुसी से सभी वो जीवन अपन बिताते हैं पावन कथा सुनाते हैं धनवाय वो जिसके सुनने से घर में आते हैं हम कथा सुनाते हैं तेरा भक्त करे गुडगार तर सब का है कल्यार तेरा भक्त करे गुडगार तर सब का है कल्यार बोली कन्या एक दिन के भोजन मैं बनाऊंगी खुद अपने हाथों से बना कर तुम्हें खिलाऊंगी माता बोली है बेटी तुम अभी बहुत छोटी दाल भात ना बनेंगी तुमसे बनेंगी ना रोटी बोली कन्या आप हमारी मत चिंता करो माता सभी तरहा का भोजन मता मुझे बनाने आता ऐसा स्वादिष्ट भोजन फिर तो उस कन्या ने बनाया त्रिप्त हो गए भोजन कर भर पेट उन्होंने खाया फिर उस ब्राम हड के भाई घर में आ जाते हैं पांबन कथा सुनाते हैं घनवै वो जिसके सुनने से घर में आते हैं हम कथा सुनाते हैं तेरा भक्ति करी गुड़गार तर सब का ही कल्यार तेरा भक्ति करी गुड़गार तर सब का ही कल्यार कुसल प्रेम पूछा उसने फिर बोला है बहना भूख लगी है मुझे को चाहता हूँ भोजन करना सोचा व्रामड ने घर में तो बचा नहीं खाना बोली व्रामड से वो कुछ अन और मांग कर लाना लेकिन उस कन्या ने दोनों की बाते सुन ली मामा भोजन मैं लाती हूँ आकर वो बोली जाकर सोई से वो स्वादिष्ट भोजन ले आई देख ब्रामरी उस कन्या को फिर तो हरसाई कौन है अदबुत कन्या ये सब जानना चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं धनवैबों जिसके सुनने से घर में आते हैं हम कथा सुनाते हैं तेरा भक्ति करे गुड़गार कर सब का ही कल्या तेरा भक्ति करे गुड़गार कर सब का ही कल्या जब से कन्या आई ब्रामर होने लगा धनवा बढ़ गई इच्चत गाओं में मिलने लगा अनधनदा जहां ब्रामर की थी भक्तों छोटी सी कुटिया बढ़ा ही सुन्धर महल वहां पे उसने बना लिया ब्रामर बोला कन्या से है कोने आप बत लाओं बोली मैं साथ छात लक्ष में मांगो वर जो चाहो बोला माता घर में मेरे आप का रहे निवार माता ने फिर उस ब्रामर को विधी बताई खाओं महालक्ष में व्रत तो वो करने लग जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं दन वैबों जिसके सुनने से घर में आते हैं हम कथा सुनाते हैं तेरा भक्त करे गुड़गार कर सब का ही कल्यार तेरा भक्त करे गुड़गार कर सब का ही कल्यार सोलाह व्रत महल अच्छमी के तो किये उन्होंने पूरे हो गए है साकार सभी जो सपने कभी अधूरे सच्चे मन से महाल अच्छमी व्रत जो करते है अनधन के भंदार है भगतों के भरते है कथा के सुनने मात्र से भी पुन्य बड़ा मिलता हो किरपा जिस पे माता की सिक्का है चलता डियस पाल ने कथा यस रद्धा भाव से है गाई हंस राजरल हन ने फोजी सुरेस से लिखवाई सोनो टेक चैनल पे ये हर रोज चलाते है पावन कथा सुनाते है धन वैबों जिसके सुनने से घर में आते है तम कथा सुनाते है तेरा भक्ति करें गुड़गार कर सब का ही कल्यार